अगर आप आपके बालों को लंबा करना चाहते हैं, लेकिन अगर आपके बाल लंबे नहीं होते हैं, लेकिन अगर आप आपके बालों का जो टेक्सचर है उसे इम्प्रूव करना चाहते हैं, अगर आपके बाल बहुत ही ज़्यादा डैमेज्ड हैं, वीक हैं और बहुत ही जल्दी टूटते हैं, और साथ ही अगर आप आपके बालों के हेयर वॉल्यूम को इंक्रीज़ करना चाहते हैं, तो आज की ये वीडियो आप लोग शुरू से लेकर एंड तक ज़रूर देखिएगा। आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ में डिस्कस करने वाली हूँ एक अमेजिंग सी हेयर रेमेडी, जिससे कि आपका हेयर ग्रोथ, आपका हेयर टेक्सचर, साथ ही आपका जो हेयर वॉल्यूम है वो बहुत ही अच्छे से इम्प्रूव होगा। Hi everyone, this is Shalini and welcome back to my YouTube channel Magical Remedies. I really hope आप सभी लोग बहुत अच्छे से रह रहे होंगे। आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ में एक बहुत ही अमेजिंग सा हेयर मास्क या फिर आप इसे एक हेयर ऑयल भी बोल सकते हैं वो शेयर करने वाली हूँ, जो कि आपकी स्कैल्प को हेल्दी बनाने में साथ ही आपके बालों की हेल्थ को इम्प्रूव करने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेगा। अगर हमारी स्कैल्प अगर हेल्दी नहीं होती है तो उसकी वजह से हमारी स्कैल्प पे बहुत सारे प्रॉब्लम्स होते हैं, जिसकी वजह से हमें हेयर फॉल होता है, हेयर ग्रोथ रुक जाता है, साथ ही हमारे बालों का जो टेक्सचर है वो भी धीरे धीरे ख़राब होने लगता है। तो इस हेयर मास्क को बनाने के लिए यहाँ पर मैंने सिर्फ तीन इंग्रेडिएंट का यूज़ किया है। ये तीनों के तीनों ही इंग्रेडिएंट आपकी हेयर ग्रोथ को, हेयर वॉल्यूम को, हेयर टेक्सचर को इम्प्रूव करने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करने वाले हैं। और इसका जो मेन इंग्रेडिएंट हम यहाँ पर यूज़ करने वाले हैं दैट इज़ हमारा एलोवेरा जेल। यहाँ पर सबसे पहले इस रेमेडी को बनाने के लिए मैंने एक बॉल में दो टेबलस्पून एलोवेरा जेल का यूज़ किया है। अगर आपके पास में फ्रेश एलोवेरा जेल है तो आप उसे अच्छे से उसका पल्प रिमूव करके उसे मिक्सचर में ग्राइंड करके उसका जो पेस्ट है आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। बट अभी मेरे पास एलोवेरा जेल नहीं था तो मैं यहाँ पर market based aloe vera gel का यूज़ कर रही हूँ। तो यहाँ पर मैं दो टेबल स्पून एलोवेरा जेल को लूँगी। अब मैं अपना नेक्स्ट इंग्रेडिएंट यूज़ करूँगी दैट इज़ विटामिन ई का कैप्सूल। तो यहाँ पर मैंने दो विटामिन ई के कैप्सूल यूज़ किए हैं। आप अपने हेयर लेंथ के अकॉर्डिंग यहाँ पर कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर दो विटामिन ई के कैप्सूल इसमें ऐड कर दिए। अब मैं अपने इसमें थर्ड इंग्रेडिएंट ऐड करूँगी that is olive oil. Olive oil अगर आपके बालों का टेक्सचर बहुत ही ज़्यादा ख़राब है, यानी कि आपके बाल बिल्कुल भी शाइनी नहीं है, आपके बालों में किसी तरह का बाउंस आपको नहीं दिखता है, अगर साथ ही आपके बाल बहुत ही ज़्यादा ब्रिटल है, यानी बीच में से बहुत ही आसानी से टूट जाते हैं, तो आपको ऑलिव ऑयल यहाँ पर ऐड करना है। और अगर आपके बालों में इस तरह का कोई भी प्रॉब्लम नहीं है और आप सिर्फ अपने हेयर ग्रोथ पर फोकस करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर कैस्टर ऑयल को भी ऐड कर सकते हैं। तो अब यहाँ पर मैं दो टेबलस्पून ऑलिव ऑयल को ऐड कर दूंगी। अब इन तीनों ही चीज़ों को हम बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद आप देखेंगे कि हमें बहुत ही अच्छे से क्रीमी सा पेस्ट इसका मिलेगा और हमारी जो ये रेमेडी है वो बनकर बिल्कुल रेडी है। इस हेयर मास्क को अप्लाई करने के लिए आपको क्या करना है कि सबसे पहले आपको आपके बालों को कॉम कर लेना है। किसी भी रेमेडी या किसी भी हेयर मास्क को अप्लाई करने से पहले हमेशा अपने बालों को कॉम ज़रूर कीजिए।
उससे क्या होता है कि आपके बालों का जितना भी हेयर फॉल होता है वो पहले ही हो जाता है। टैंगल्ड बालों में कोई भी रेमेडी को अप्लाई करते हैं तो उससे आपका जो हेयर फॉल है वो बहुत ही ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाता है। तो सबसे पहले आप अपने बालों को अच्छे से यहाँ पर डिटैंगल कर लेंगे। उसके बाद आप किसी भी कॉटन या फिर फिंगर टिप्स की हेल्प से भी इस रेमेडी को लगा सकते हैं। आपको आपके बालों के सेक्शंस करते जाना है और इस रेमेडी को आपको आपकी स्कैल्प पे बहुत ही अच्छे से लगा लेना है। हर एक कोने में आपको बहुत ही अच्छे से अप्लाई करना है जिससे कि आपकी पूरी स्कैल्प बहुत ही अच्छे से कवर हो जाए। उसके बाद आपको इसे हाथ में लेना है, इस तरह से रब करना है और आपको आपके बालों की लेंथ पे भी इसे बहुत ही अच्छे से अप्लाई कर लेना है। आपको रब नहीं करना है, बहुत ही हल्के हाथों से आपको आपकी हेयर लेंथ पे भी इस रेमेडी को अप्लाई कर लेना है। इस रेमेडी को बनाने के लिए हमने यहाँ पर एलोवेरा जेल का यूज़ किया है। तो एलोवेरा जेल आपके स्कैल्प को बहुत ही अच्छे से नरिश करता है, साथ ही एलोवेरा जेल में बहुत ही ज़्यादा एंटी बैक्टीरियल और एंटी फंगल प्रॉपर्टीज़ होती है जो आपके डैंड्रफ या किसी भी तरह के स्कैल्प इन्फेक्शन को क्योर करने में हेल्प करता है। जब आपकी स्कैल्प बहुत ही अच्छे से नरिश होती है तो स्कैल्प हेल्दी होती है, उसकी वजह से जो आपके बाल हैं वो भी बहुत ही अच्छे से हेल्दी होते हैं और आपके जो बालों का ग्रोथ है वो बहुत अच्छे से होने लगता है। सेकेंड इंग्रेडिएंट जो हमने इसमें यूज़ किया है वो है यहाँ पर विटामिन ई का कैप्सूल। विटामिन ई का जो ऑयल होता है, अगर आप अपने बालों की hair growth को इम्प्रूव करना चाहते हैं तो ये बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होता है। ये बालों की इलास्टिसिटी को इम्प्रूव करने में बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होता है। साथ ही जब विटामिन ई के ऑयल को जब हम अपनी स्कैल्प पर यूज़ करते हैं तो उसकी वजह से हमारे जो ब्लड का सर्कुलेशन है वो बहुत ही अच्छे से होने लगता है। जैसे हमारा जो hair growth है वो बहुत ही अच्छे से होने लगता है, साथ ही हमारे बालों का जो रीग्रोथ है वो भी बहुत ही अच्छे से होने लगता है। और उसके बाद आप आपके बालों का या तो जूड़ा बना लीजिए या फिर आप जो भी चाहें अपने बालों को जिस तरह से भी रखना चाहते हैं उस तरह से रख लीजिए और उसके बाद आप एक शावर कैप पहन लीजिए, जिससे कि इसका जो नरिशमेंट है आपके बालों को बहुत ही अच्छे से मिलता रहेगा। अब इस रेमेडी को आपको छोड़ना है आपके बालों में थर्टी टू फोर्टी मिनट्स के लिए। उसके बाद आप अपने बालों को किसी भी माइल्ड शैम्पू से हेयर वॉश कर लेंगे। अब बात करते हैं कि इस रेमेडी को आप कितनी बार यूज़ कर सकते हैं। तो इस, आप इस रेमेडी को इजीली हफ्ते में दो से तीन बार यूज़ कर सकते हैं और जो भी इंग्रेडिएंट हमने यूज़ किए हैं वो बहुत ही ज़्यादा माइल्ड है, इनके कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है, काफ़ी नेचुरल इंग्रेडिएंट हम यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं। I really hope आपको आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। अब मैं आपसे मिलूंगी एक नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.